So guys जिको TDM तो हम सभी लोग खेलते हैं Classically साथ हम TDM है ना बहुत ज़ादा खेलते हैं तो लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ पता है कि याँ TDM में हमें Attachments कौन सी यूज़ करनी चीज़ कौन सी Attachments है तुम ज़ाद से ज़ादा Kills जो हैं तो definitely वो तुम से ज़ादा जर्फाइट्स में विन करने वाला है तो hey guys welcome back to the channel and finally आजगे कौन यू टिप्स और टिक्स वाली वीडियो के साथ तो guys आज की वीडियो रहने वाली है बेस्ट TDM attachments के लिए जो कि तुम लगा सकते हो और तुमारा game जो है ना TDM में वो बहुत ज़ादा अच्छा कर सकते हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देना आगे बढ़ने से पहले 10,000 लाइक काम एम रखते हैं लेकिन guys 10,000 तुम easy करवाद होगे तो 15,000 काम रख लेते हैं तो 15,000 का लाइक है में फटाफट से complete करवा देना बाकी भी दाउर बेसिंगे ने मोर टाइम लेट के स्टार्ट तो guys देखो ज़ादा लंबी वीडियो बिल्कुल भी नहीं होने वाली है तो फटाफट से में तुम्हें सबसे जो पहली अटेच्मेंट आजाती ने इससे बहुत ज़ादा बड़ा difference create हो जाता है आज की date में तो वो आजाता है हमारा muzzle अब देखो muzzle तुम्हें तीन तरह है कि बिसिकली चार तरह की देखने के मिल जाते है सबसे पहला होता है flash hider, फिर आता हमारा compensator, फिर आता हमारा suppressor and then guys हमारा आ जाता है barrel extender दीरे-दीरे कम होते जाता है like जितनी जादा दूर से गोली travel करेगी न उसका damage उतना जादा कम होते जाएगा लेकिन ये जो चीज है बैरल extender इसको अगर आप use करते हो तो suppose करो आप ADS fights ले रहे हो, आपको जादा दूर बंदा मारना है तो वहाँ पर जो है न भाई जो गोलियों का जो पावर होता है न जो damage होता है वो इतना जादा कम नहीं होगा अगर हम इसे compare करें flash adder या फिर suppressor या फिर compensator से तो basically कभी भी तुम्हें mid range की fight होती है या फिर तुम ADS वाली fight जादा खेलते हो तो guys इसकी मदद से तुम्हें वहाँ पर थोड़ा से advantage जादा मिल जाएगा अगर हम किसी भी और muzzle से इसको compare करें अब देखो 41 का जो damage हो normal M4 का होता है किसी भी muzzle के साथ में like compensator या फिर हमारा suppressor या फिर flash adder लेकिन guys barrel extender जैसी ही तुम attach करते हो न तो वहाँ पर जो M4 का damage हो 2 plus हो जाता है like उसका damage हो 2 से बढ़ जाता है तो suppose करो 41 पहले damage था न तो अभी हो जाएगा वो 43 तो guys इसको सुनने में इतना जादा कोई बड़ा difference नहीं लग रहा है लेकिन भाई बहुत सी बार ऐसा होता है कि हम जो है damage में उतार चड़ा और नहीं आएगा seem damage रहेगा 41 का लेकिन अगर मेरी बात मानो न तो भाई देखो barrel extender यूज करो वो मैं खुद भी अभी यूज कर रहा हूँ and उससे मुझे अच्छे results भी मिल रहे है तो guys अभी हम बात कर लेते grip कौन जी यूज करनी है आपको आपका friend को खेल रहे है और वो बोल रहे है कि grip से इतना जाधा फर्क नहीं पड़ता कुछ भी हैड नहीं पड़ते laser वगेरा से तो भाई मैं बता दू कि बिल्कु लेना बाई laser से तुमारे जो headshot है वो जाधा पढ़ने लगते है और उसका काम ही है कि तुमारी जो bullets है ना उनका spread कम कर देना तो guys देको ये grip है ना मैं वैसे तो जाधा use करना prefer नहीं करता हूँ इसलिए मैं loadouts में हमेशा 2 M4 रखता हूँ ये एक मेरी favorite grip angle grip के साथ में रखता हूँ M4 तो guys laser grip है ना भाई सबसे जाधा best रहने वाली है बाकी बची हमारी और grips है ना उनसे जाधा difference create नहीं होता है हाँ तुमारा recoil वगेरा कम जाधा होता रहता है लेकिन देको TDM में recoil का कोई नहीं ध्यान रखता होगा कि तुम कर सकते हैं और daily हम custom वगरा खेलते हैं ये जो clips तुम देख रहे हो ना भी आगे वाली ये सारी competitive clips रहने वाली है तो custom वगरा हम लगातार खेलते हैं वापे तो make sure to hit that follow button उन लो को description में link दाल दिया है मैंने वागे मैं मिलता आपसे लीओड़े में तब तक के लिए good bye love you guys keep grinding मेरे पीछे पीछे वाले तो मारे वाले टेक नॉंक दिया मैंने चट रेके उधार से राइट तेक नॉंक देर अजाने मैं पीछे आज़मा तो मैं पीछाओं मैं तो मुझे एक और डाले लेटार से बड़े जोड़ open nice लगाई जब खब एगाई जब लुटाई जब एगाई जब एगाई जब ए वाई आगाई